सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India Anganwadi news channel की आज दोपहर बारह बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि रक्षाबंधन पर जो सरकार उपहार में राशि देने वाली थी वो पैसा कल खातों में आ चुका है। वो मध्य प्रदेश राज्य के राजगढ़ जिले से चंदा बहन आती हैं, जिन्होंने प्रसारण के लिए कुछ जानकारियां भेजी हैं। एक तो बारह सौ पचास रुपया धनराशि जो लाडली बहना योजना के थ्रू मिलती है, और उसके अलावा ढाई सौ रुपया जो रक्षाबंधन का तोहफा सरकार देने वाली थी वो भी यहाँ पर दे दिया गया। जिसमें आप देखेगा दोनों में जो डल के आया है वो मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना ही डल के आया है, क्योंकि ये जो धनराशि है उपहार की, तोहफे की, ये लाडली बहनाओं को ही दी गई है। तो ऐसे में जो लाडली बहना आंगनबाड़ी कार्यकर्ता भी हैं उन सबको ये धनराशि मध्य प्रदेश में कल देखने को मिली है। बारह सौ पचास प्लस ढाई सौ रुपये यानी पंद्रह सौ रुपये। बहन ने लिखा है, भैया जी नमस्कार, मैं चंदा चौहान नाईपुरिया से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, परियोजना राजगढ़ है। हमारे मध्य प्रदेश में आज दस अगस्त को बारह सौ पचास प्लस दो सौ पचास रुपये टोटल पंद्रह सौ रुपये आए हैं, जिनमें कि ढाई सौ रुपये वो रक्षाबंधन का उपहार है। तो ये चीज़ें पूर्व में बताई गई थी और कल कार्यक्रम लगा था, मैंने कहा था कि कल पैसा भेजा जाएगा और देख सकते हैं कि कल पैसा मध्य प्रदेश में भेजा भी गया है। इधर बात करें आगे भी अन्य जानकारियां भी देनी है। अन्नपूर्णा जी हैं, उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले से आती हैं। उन्होंने कहा है, मैं आंगनबाड़ी अन्नपूर्णा सिंह, जिला लखीमपुर खीरी, ब्लॉक जो है बेहजाम, कुछ ऐसे लिखा गया है, और मेरा पंद्रह सौ रुपये कल आया है। किस चीज़ का है ये पता नहीं। तो देखो कल लखीमपुर में पंद्रह सौ रुपये इन बहन के आए हैं। अब मैसेज आप देखें, उसमें शायद कुछ पता चले कि निफ्ट के थ्रू आया या कैसे आया, तो उससे कुछ आपको पता चल पाएगा शायद। बाकी देखो उत्तर प्रदेश के अन्य जनपदों में तो कल की डेट में पैसे आए नहीं हैं, तो इसीलिए मानदेय का तो कहा नहीं जा सकता कि मानदेय सबका जो है लगने लगा हो या आ गया हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मानदेय अभी नहीं लगा है, अभी देखो कब लगता है, जब लगेगा तो तमाम जनपदों में बहनों का लगेगा और फिर आपको जानकारियां दे दी जाएंगी। अभी लखीमपुर खीरी में ये पंद्रह सौ इनके आए। अभी हाल फिलहाल में कुछ दिन पहले कुछ जनपदों में और देखने को ऐसे ही पंद्रह सौ मिले थे, जिसके बारे में मैंने पूर्व में दिखाया भी था। सुंदरी जी हैं, उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर से आती हैं। इन्होंने अपने वहां से एक ये लिख करके भेजा कि भाई मेरे पास चार्ज जो है वो तीन साल था, जो कि पहले सी डी पी ओ supervisor उनका अब ट्रांसफर हो गया, अब नई मैडम आई हैं, मेरे पास से चार्ज हटा करके मिनी आंगनबाड़ी को दिया है। जब बच्चों को पूरा राशन नहीं दिया तो लाभार्थी ने पोर्टल पर शिकायत करी, तो कह रही हैं कि आप शिकायत करा रही हैं। अब मिनी की शिकायत हुई तो दूसरी आंगनबाड़ी को दे दिया। बताओ भाई, ऐसे परेशान हैं हम लोग। तो देखिएगा यहाँ पर मेरी एक बात समझ में नहीं आई कि आप क्यों परेशान हैं? जैसे आपके ऊपर तो एक्स्ट्रा काम का बोझ था, आपको चार्ज मिला था, आपके पास एक्स्ट्रा काम ही था, उस काम के बदले आपको पैसा तो सरकार दे नहीं रही थी, तो उल्टे काम मिला था आपको। अब ऐसे में अगर वो हट गया है तो अच्छी बात है। और दूसरी बात, अगर किसी और को दे दिया गया है और उनकी वो नहीं बांट रहे हैं, उनकी शिकायत हो रही है, तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी, उनके ऊपर चेकिंग होगी। अब उनसे लेकर के किसी और को दे दिया तो वो अपना जाने, उनकी समस्या है, ठीक, उनके ऊपर कार्रवाई होगी, नहीं वितरण करेंगी। आपको इसमें परेशान होने की क्या बात है, आपको परेशानी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको तो आज़ादी मिल गई है उस एक्स्ट्रा काम के बोझ से जो आपके ऊपर सौंपा गया था। क्योंकि एक आंगनबाड़ी बहन के लिए उनका खुद का ही काम इतना ज़्यादा हो जाता है कि वही करते करते बहनें थक जाती हैं। अब दो दो सेंटर का दोगुना भार, वो भी बिना पैसों के करना, ये तो बात ठीक नहीं है। तो ऐसे में काम का बोझ हटा, क्योंकि फ्री में सरकार आपसे ले रही। अब ऐसे में आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, परेशानी इस बात को लेकर के कही जा सकती है कि अगर उनकी शिकायत लाभार्थी कर रहे हैं तो इसमें आप पर अगर दोष दिया जाए कि आपकी वजह से आप जो है शिकायत करवा रही हैं, ये आपको अगर बोला जा रहा तो हाँ वो गलत है, ये समस्या जरूर है। हेमलता जी हैं, मैनपुरी से आती हैं, उन्होंने अपने वहां से एक प्रसारण के लिए गुमशुदा की तलाश का आर्टिकल भेजा है। नाम इनका है रूप सिंह चौहान, पिता इनके स्वर्गीय जो है जंजाली सिंह चौहान थे। उम्र इन जो है दादाजी की, जो कि रूप सिंह चौहान है, पैंसठ वर्ष है, लंबाई छः फुट है, रंग हुआ है। और यहाँ पर बताया जा रहा है इनका जो पता है वो ग्राम चांदपुर है, पोस्ट नौगांव है, थाना कुरावली पड़ता है, जिला उत्तर प्रदेश का मैनपुरी है। तो मैनपुरी जिले से ये आते हैं और जो कि ये छह अगस्त सुबह दस बजे से लापता हैं। अगर किसी को भी कहीं ये दिखते हैं तो इनके परिवार को आप सूचना भेज सकते हैं। नीचे संपर्क से रिलेटेड नंबर भी दिए गए हैं और प्रभारी निरीक्षक कोतवाली कुरावली मैनपुरी का भी नंबर दिया गया है। तो जिस भी भाई किसी को ये दादाजी दिखते हैं तो इनके परिवार को आप सूचना दे सकते हैं। पोषाहार आपूर्ति करने वाली फर्म से जुर्माना वसूली के नोटिस पर सवाल, एक बहुत बड़ा मैटर है जो कि आप सब बहनों के टी एच आर से जुड़ा हुआ है, पोषाहार आपूर्ति से जुड़ा हुआ है, यानी बड़े अधिकारियों के लेवल से। आइए देखते हैं किस तरह का यहां पर क्या लिपापोती हो रहा और किस तरीके से जुर्माना वसूली को लेकर के नोटिसों पर सवाल हो रहे हैं। आइए देखते हैं। इसमें देखिएगा मैटर पहले बता देते हैं कि सरनीत कौर ब्रोका जी जो निदेशक हैं आपकी, उनका क्या कहना है। उनका कहना है कि कोर्ट ने फर्मों का पक्ष सुनने को कहा है, अब इसके मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। जहां तक नोटिस भेजने की तारीख का मामला है तो नोटिस तो उन्नीस जुलाई को ही रजिस्टर्ड डाक से भेजा गया था, नोटिस जारी करने में विलंब नहीं किया गया है, ऐसा तो आपकी निदेशक सरनीत कौर ब्रोका जी ने कहा है। इसके अलावा जो कि इस आर्टिकल में जो आया उस हिसाब से इसमें आगे लिखा गया कि बिना बार कोड के पोषाहार आपूर्ति करने वाली जो फर्में हैं उन पर पाँच सौ साठ करोड़ रुपए का जुर्माना लगा करके वसूली का नोटिस जारी करने में बाल विकास सेवा पुष्टाहार निदेशालय सवालों में घिर गया है। तो देखिए यहां पर दरअसल जो भी आपूर्तिकर्ता फर्में थीं वो पाँच सौ साठ करोड़ रुपए का उन पर जुर्माना बताया जा रहा कि लगाया गया वसूली करने का, क्योंकि ये लोग बिना बारकोड के पोषाहार आपूर्ति कर रहे थे। आप सबको याद है शासन से सख्त निर्देश भी हैं और ऐसी चीजें एस ओ पी में भी बात हो चुकी हैं कि बारकोड वगैरह आता है डल के, जो कि जहां बारकोड बिना डाल करके भेजा जा रहा है, इस इस मामले में पूरा ये सिलसिला है। बताया गया है कि आईसीडीएस सवालों में घिर गया, हाईकोर्ट ने नोटिस को विवादित बताते हुए इसे रद्द कर दिया। आईसीडीएस के लिए यह बड़ा झटका है। कोर्ट ने फर्मों के खिलाफ निदेशालय की ओर से कराई गई जांच को भी जो है एक पक्षी माना है और नोटिस जारी करने में प्रक्रिया का पालन नहीं करने की बात कही है। कोर्ट ने फर्मों को दोबारा नोटिस जारी कर जवाब देने के लिए पंद्रह दिन का समय देने के भी निर्देश दिए हैं। निदेशालय ने बीती उन्नीस जुलाई को पोषाहार आपूर्ति करने वाली चौदह कंपनियों को बिना बारकोड के ही पोषाहार आपूर्ति करने पर पाँच सौ साठ करोड़ रुपए का जुर्माना जमा करने का नोटिस जारी करके जवाब मांगा था। इसके खिलाफ फर्मों ने हाई कोर्ट में याचिका दायर कर दी थी। सुनवाई में सामने ये चीजें आई। बताया गया है कि इनको जो है सात दिन की मोहलत दी गई, लेकिन फर्मों ने बताया कि उन्नीस जुलाई को जारी नोटिस में उन्हें पच्चीस जुलाई को वो मिला। ऐसे में सिर्फ दो दिन में जवाब देना संभव नहीं है। फर्मों ने यह भी बताया कि नोटिस से पहले कराई जांच में भी उनका पक्ष नहीं सुना गया। दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद कोर्ट ने नोटिस को रद्द करने का आदेश दिया। कोर्ट ने पूरी प्रक्रिया को विवादित जो है माना है। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि सामने आ रही। अब इन चीजों से मोटा मोटा ये समझ में आता है कि जो बड़ी बड़ी फर्म हो गई, जिनको टेंडर मिल जाते हैं पोषाहार आपूर्ति के, वो बनाती हैं, वो सब समझ में आता। अब ऐसे में बार कोड अगर डाल करके जो है ऑर्डर है डालने के, तो उनको डाला जाना अति आवश्यक है, और अगर नहीं डाला गया तो भाई उस मामले में कार्रवाइयां हो रही। लेकिन ये बात भी सच है कि दोनों तरफ के पक्षों को भी हर मामले में सुनना चाहिए और उसके बाद जो है वहां पर फिर फैसले होते हैं। तो यहाँ पर कोर्ट ने फिलहाल इन चीज़ों को लेकर के जो भी कहा है वो आपने सुना कि कोर्ट ने नोटिस को रद्द कर दिया, नए सिरे से नोटिस जारी करने का आदेश दिया। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इनको छोड़ दिया जाएगा फर्मों को कि बिना जो अगर ये नियमों का उल्लंघन करें, ऐसा कुछ भी नहीं है। कोर्ट ने नए सिरे से नोटिस जारी करने का भी आदेश दिया है, तो दोबारा नोटिस जारी करेगा विभाग इन फर्मों के खिलाफ, यानी उनके लिए जारी होगा नोटिस, उसका जवाब वो लोग देंगे, अपने जो साक्ष्य होंगे वो प्रस्तुत करेंगे। तो कहीं ना कहीं ये चीजें हैं, इनको पूरा समझना चाहिए। बहुत से लोग हेडलाइन देख करके जो है समझ लेते हैं कि ऐसा हो गया वैसा हो गया। कल्पना देवी प्रयागराज से उन्होंने ये जानकारी भेजी थी प्रसारण के लिए। इनके अलावा मुख्य विकास अधिकारी जो कानपुर देहात के हैं उनके वहां से भी एक लेटर आया है। बात करें अगर हम इनकी तो यहां पर नगर विकास विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण, कृषि विभाग और नेहरू युवा केंद्र, इन सबको लेकर के अलग अलग बातें दी गई हैं। आइए देखते हैं। नगर विकास विभाग में लिखा गया है कि नगरीय निकायों से चुने हुए जनप्रतिनिधियों के सहयोग से एम डी ए और I D A कार्यक्रम का उद्घाटन तहसील पर, ब्लॉक पर और C S C P S C इन लेवल पर होना है। आशा, आंगनबाड़ी और स्वास्थ्यकर्मी के सामने दवा खाने के लिए समुदाय को लोग के जो लोग हैं उनको प्रेरित करना है और कूड़ा उठाने वाली जो गाड़ियां हैं उनमें फाइलेरिया संबंधित ऑडियो मैसेज भी चलाया जाए और बैनर भी उस पर लगा दिए जाएं, यानी प्रचार प्रसार संबंधित बातें यहाँ पर कही गई हैं। तो मामला है दरअसल पूरा ये फाइलेरिया रोधी दवा खाने का, अभी जो चीज़ें चल रही हैं, फाइलेरिया उन्मूलन कार्यक्रम चल रहा है, राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस चल रहे हैं, इस तरह से चीज़ों का आयोजन हो रहा है। तो कुल मिलाकर के इसी के संबंध में प्रचार प्रसार जम के हो, ये चीज़ें यहाँ पर सुनिश्चित कराई जा रही हैं। सुनीता जी हैं, कानपुर देहात से आती हैं, जिन्होंने प्रसारण के लिए इस मामले को भेजा था। इनके अलावा मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश का भी एक लेटर मेरे पास काफ़ी दिन से लगा है। दरअसल आठ अगस्त को यह जारी हुआ था और आठ अगस्त को ही हमारे पास आ गया था। दो तीन दो दिन से ये तीन दिन से लेटर मेरे पास पड़ा है, जो कि उत्तर प्रदेश में समस्त जिला निर्वाचन अधिकारियों को भेजा गया है। अर्हता तिथि एक एक दो हज़ार पच्चीस रखी गई है, यानी आगामी जो एक जनवरी आएगा दो हज़ार पच्चीस का, उसी के आधार पर विधानसभा निर्वाचक क्षेत्रों की फोटो युक्त निर्वाचक नामावलियों का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम कराया जाएगा। इसमें कुछ बातें लिखी गई हैं, जैसे कि बात करें अगर हम आयोग द्वारा घोषित अर्हता तिथि जो एक एक पच्चीस रखी गई है उसको लेकर के गतिविधियां कार्यक्रम जो होने हैं, पुनरीक्षण कार्यक्रम को लेकर कार्यक्रम के पूर्व वो सब बातें लिखी गई हैं कि किसके स्तर पर क्या क्या कार्यक्रम होंगे होने हैं। तो ये पूरा एक जो उन बहनों के लिए है जो बी एल ओ वर्कर हैं या निर्वाचन जैसे कामों से जो बहनें जुड़ी हुई हैं। तो कहीं ना कहीं अब फोटो युक्त जो है वो बनकर के निर्वाचक नामावलियों में वो चीज़ें आएंगी। फोटो युक्त निर्वाचक नामावलियों के संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम का ये जानकारी था। इनके अलावा कामनी बहन आती है कानपुर देहात से, जिन्होंने ये जानकारी भेजी थी। और अक्सर ज़्यादातर जो निर्वाचन से जुड़ी हुई जानकारियां हैं वो कानपुर देहात से कामनी बहन के द्वारा ही भेजी जाती हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपने वीडियो पूरा देखा हो, आपको वीडियो पसंद आया हो और अगले वीडियो में फिर हम आपको मिलेंगे। धन्यवाद।